Namaskar dosto दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल pundeertech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास कोई भी ख़राब एलईडी बल्ब पड़ा है तो आप उसे फेंके नहीं, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किसी भी ख़राब पड़े एलईडी बल्ब को अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं बिना कुछ खर्च किए हुए। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों साथ में जो घंटी है उसे भी दबाना ना भूले ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए दोस्तों अब आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने किसी भी ख़राब एलईडी बल्ब को कैसे ठीक करेंगे। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो भी आपके पास ख़राब एलईडी बल्ब है उन्हें इकट्ठा कर लेना है और सबसे पहले दोस्तों हम इन एलईडी बल्ब को चेक करेंगे। इसके लिए दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ से इसके ऊपर जो कैप लगी हुई है इसे निकाल लेते हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप बहुत ही आसानी से इसे निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों आप इसे इस प्रकार नहीं निकाल पा रहे हैं तो दोस्तों आपको कोई भी स्क्रू ड्राइवर लेना है और उसकी मदद से आप इस प्रकार से यहाँ से इसे खोल सकते हैं। इसलिए दोस्तों सबसे पहले जो मेरे पास ख़राब एलईडी बल्ब है उन्हें मैं इसी प्रकार खोल लेता हूँ। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ एलईडी बल्ब थे जो मेरे पास ख़राब थे, मैंने उन्हें ओपन कर लिया है। अब दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना है, दोस्तों हमें एक होल्डर लेना है। कैसा होल्डर लेना है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों आपको इस प्रकार से एक होल्डर ले लेना है जिससे हम इन एलईडी बल्ब को चेक करेंगे। दोस्तों क्या होता है, ज़्यादातर जितने भी एलईडी बल्ब होते हैं इनमें दोस्तों यहाँ पर जो छोटी-छोटी एलईडी लगी हुई होती हैं इनमें से कोई भी एक एलईडी ख़राब हो जाती है तो जिससे ये पूरा एलईडी बल्ब काम करना बंद कर देता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी किसी भी एलईडी बल्ब में कोई भी एलईडी ख़राब हो गई है तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे। अब दोस्तों सबसे पहले हम इस होल्डर की मदद से हम इन एलईडी बल्ब को चेक करेंगे एक ट्वीज़र की मदद से। दोस्तों आपको कोई भी एक चिमटी ले लेनी है इस प्रकार से, और अगर आपके पास कोई चिमटी नहीं है तो आप एक मोटी सी वायर ले सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास इस प्रकार से कोई चिमटी है तो उसके ऊपर आपको जो इलेक्ट्रिक टेप होती है, जो कि दोस्तों बिजली के तारों पर हम यूज करते हैं टेप, उस टेप को इस, इस प्रकार से, जिस प्रकार से दोस्तों मैंने इस चिमटी के ऊपर लगाया हुआ है, इस प्रकार से आपको इसके ऊपर लगा देना है। अब दोस्तों हम सबसे पहले इन एलईडी बल्ब को चेक कर लेते हैं। ये जो आप देख सकते हैं इस एलईडी बल्ब में जो एलईडी लगी हुई है, इनके दोनों दोनों सिरों को दोस्तों हमें इस प्रकार से शॉर्ट करना है। आपको दोस्तों ये काम बहुत ही ध्यानपूर्वक करना है जिससे कि आपको किसी प्रकार का कोई इलेक्ट्रिक शॉक ना लग जाए। अब दोस्तों हम सबसे पहले इन एलईडी बल्ब को चेक कर लेते हैं। दोस्तों जो भी एलईडी ख़राब होगी उसे हम जैसे ही शॉर्ट करेंगे तो ये बल्ब अपने आप जलना चालू हो जाएगा।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस एलईडी बल्ब में ये वाली एलईडी ख़राब है। अब दोस्तों हमने जैसे ही इसे शॉर्ट किया तो ये एलईडी बल्ब जलना चालू हो गया है, आप देख सकते हैं। हम दूसरी एलईडी चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें दूसरी एलईडी बल्ब में भी यहाँ पर एक एलईडी ख़राब है। जैसे ही मैंने इस एलईडी को शॉर्ट किया, ये हमारी एलईडी बल्ब जल चुकी है। अब दोस्तों हमें इसे ठीक कैसे करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों इसे ठीक करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो तरीका यह है दोस्तों, हम किसी दूसरी ख़राब एलईडी बल्ब से हम उसका एक एलईडी निकाल करके यहाँ लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमें उसमें थोड़ी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहाँ से हमें एलईडी बल्ब निकालना है, उसके बाद उसका पॉजिटिव नेगेटिव देखना है, उसके बाद हमें यहाँ लगाना है। जो सबसे आसान तरीका है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों अब हमें इसे एलईडी बल्ब को ठीक करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले हमें दोस्तों यहाँ पर जो ख़राब एलईडी है इसे यहाँ से निकाल देना है। इसी ट्वीज़र की मदद से, चिमटी की मदद से मैं इस एलईडी बल्ब को यहाँ से निकाल देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ से ये एलईडी बल्ब आप देख सकते हैं, यहाँ से मैंने इसका ये एलईडी निकाल दिया है। अब दोस्तों सबसे जो आसान तरीका है इसमें यह है कि हमें यहाँ पर इसमें एक जंपर लगा देना है। अगर आप जंपर नहीं लगा सकते हैं तो हमें यहाँ से इसे एलईडी को शॉर्ट कर देना है और हमारा काम हो जाएगा। अब कैसे शॉर्ट करेंगे इसे मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों इसे शॉर्ट करने के लिए हमारे पास एक आयरन होना चाहिए। दोस्तों इस एलईडी को इस आयरन की मदद से शॉर्ट कर देते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा आपको सोल्डर लगा देना है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एलईडी मैंने यहाँ से शॉर्ट कर दिया है। अब हम इसे दोस्तों चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं जो हमारी एलईडी है वो ठीक हो चुकी है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास कोई भी ख़राब led bulb है तो आप उसे बहुत ही आसानी से अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं बिना कुछ खर्च किए हुए। दोस्तों अगर आज आपको ये वीडियो अच्छी लगी और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, साथ में दोस्तों जो घंटी है उसे भी दबाना ना भूलें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले।